कहते हैं ना, जो हंसा थे वो उड़ गए और कागा भय दीवान। हालांकि पाकिस्तान की संयोग की राजनीति ऐसी है कि कभी भी यहाँ पर हंस राजनीति में नहीं बैठे। सत्ता पे हंस बैठने की बजाय हमेशा कौवे ही बैठे और इन कौवों ने भारत के खिलाफ कांव कांव करने के अलावे कुछ न किया हो। पर इस वक्त भीषण तबाही में जा रहा है पाकिस्तान। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के ऊपर एयर स्ट्राइक कर दिया है, वो भी एक बार नहीं बल्कि दो दो बार। जानेंगे कितने सैनिक पाकिस्तान के मारे गए और कितने टीटीपी के या तालिबान के लोग मारे गए हैं। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो अब सबसे बड़ा खतरा शुरू हो गया है पाकिस्तान की संसद पर। क्या पाकिस्तान की संसद को उड़ाने वाले हैं टीटीपी? और उससे भी बड़ी बात, क्या बिलावल भुट्टो के लिए भी कुछ ऐसा ही टीटीपी का ऐलान है? बिलावल भुट्टो आखिर टीटीपी के निशाने पर क्यों आ गया है? जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान की सेना और सरकार के लिए सबसे बड़ी मुश्किल ये हो गई है ना कि पाकिस्तान के अंदर जितने विद्रोही गुट हैं, उनमें जो बड़े-बड़े गुट हैं उन्होंने आपस में समझौता कर लिया है। बलूचिस्तान के विद्रोही और टीटीपी दोनों हाथ मिला चुके हैं और दोनों ही इतने ताकतवर हैं कि अभी तक पाकिस्तानी सेना इसे कंट्रोल नहीं कर पा रही है। और ऊपर से तीसरा जो बैठा है अफगानिस्तान में तालिबान, वो अफगानिस्तान वाला तालिबान जो डुरंड लाइन को नहीं मानता है, उसने टीटीपी को कथित तौर पर सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। मतलब तीन ऐसे खूंखार लोगों का और संगठनों का जमावड़ा हो गया है एक साथ पाकिस्तान के खिलाफ। अब अपनी शर्तें मनवाने के लिए टीटीपी ने खैबर पख्तूनख्वा, वजीरिस्तान और पाकिस्तान के अलग-अलग हिस्सों पर हमला करना शुरू कर दिया। ये देखने को मिला कि बलूचिस्तान में जो इनके टॉप कमांडर थे वो भी आईएस के इनकी खुफिया एजेंसी के डिप्टी डायरेक्टर थे, वो दो लोग पहुंचे हुए थे और होटल में पार्किंग से पहले ही उन्हें ऊपर का रास्ता दिखा दिया विद्रोहियों ने। सिर्फ इतना ही नहीं हुआ है, पिछले साल की गिनती मानेंगे ना तो कहा जा रहा है कि करीब करीब 700 के आसपास पाकिस्तानी सेना ऊपर पहुंच चुके हैं। वैसे आधिकारिक आंकड़ा में कभी पाकिस्तान इस बात को नहीं मानता है। अकेले तो दिसंबर महीने में करीब 40 सेना के जवान और जिनमें अधिकारी भी शामिल हैं वो ऊपर गए हैं सिर्फ इन गृह युद्ध की लड़ाइयों में। पाकिस्तानी सरकार के हाथ से जैसे ही सब कुछ फिसलता हुआ दिखा, वैसे ही इन्होंने एक बैठक की। इस बैठक में ये फैसला लिया गया कि हम ऐसा करते हैं, टीटीपी के हमले करने से पहले खुद ही हमले कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर ये बेहद कमजोर पड़े। इनके काउंटर टेररिज्म सेंटर पर ही कब्जा कर लिया विद्रोहियों ने। तीन दिन की मशक्कत के बाद ये छुड़वा पाए अपने सेंटर को। अब उसके बाद इन्होंने फैसला कर लिया कि हम एयर स्ट्राइक करेंगे और एयर स्ट्राइक करके जो अफगानिस्तान में इनके टेरर कैंप हैं वो ठीक वैसा ही करते थे जैसा पाकिस्तान हमारे साथ करता है। अफगानिस्तान बॉर्डर के पास से ये घुसते थे और यहाँ घटनाएं करके सीधे निकल जाते थे। टीटीपी का गढ़ माना जाता है नांगरहार इलाका। ये जो इलाका देख रहे हैं आप, अफगानिस्तान का सटा हुआ पाकिस्तान से, यहाँ से बहुत आराम से ये सारे काम होते थे। अब यहाँ पर पाकिस्तान ने गुरुवार को स्ट्राइक कर दिया और ये एयर स्ट्राइक एक बार नहीं बल्कि दो दो बार किया गया। गुरुवार को सुबह सुबह पाकिस्तानी एयरफोर्स ने नांगरहार प्रांत में बम बरसाने शुरू कर दिए। इन्होंने जो एयर स्ट्राइक भी किया, काफ़ी दूर से किया, काफ़ी ऊंचाई से किया और सिर्फ बम गिराए। बम गिराने के बाद इन्होंने फिर से दोबारा 11 बजे हमला किया और इस बमबारी में पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों चुप्पी साधे हुए हैं, पर जो अफगानिस्तान की अखबार है उसने इसका खुलासा किया। उन्होंने कहा कि दो बार हमले हुए और इस हमले में आम लोग भी मारे गए हैं। अब सवाल ये उठता है कि ये एयर स्ट्राइक पाकिस्तान ने सिर्फ अपने बल पर तो शुरू नहीं किया है, बात भी सही है। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को अमेरिका का मौन समर्थन है, अमेरिका पीछे खड़ा है कि आप एयर स्ट्राइक करो, हम आपके साथ हैं। हालांकि अमेरिका के लिए ये बहुत अच्छा सिचुएशन है। जो धोखा पाकिस्तान ने दिया है उसे जो धोखा पाकिस्तान ने दिया है उसे सूद समेत वसूलवा रहा है अमेरिका। पाकिस्तान का एक आईएस चीफ था, उसने एक बड़ा अच्छा स्टेटमेंट दिया था और वो स्टेटमेंट इस वक्त जरूर याद करना चाहिए। उसने ये कहा था कि हम वो देश हैं जो इतिहास रचते हैं और हमने इतिहास रचा, रूस को हराया अमेरिका की मदद से और अमेरिका को हराया अमेरिका के ही मदद से। ये बात उन्होंने अफगानिस्तान के संदर्भ में कही थी, लेकिन अभी हालात ऐसे हो गए हैं, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल, अमेरिका ने पाकिस्तान को मदद के नाम पर मात्र 60 मिलियन डॉलर दिए हैं पिछले साल। 60 मिलियन डॉलर क्या होते हैं? इस युद्ध के लिए भी भले पाकिस्तान को कह रहा हो हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन इसमें हानि तो होने वाली है पाकिस्तान की ही, और इसकी शुरुआत भी हो गई है। अब ये कहा जा रहा है, एक लेटर भेजा गया है और ये लेटर भेजा गया है इस्लामाबाद की मारगला हिल से, और इस वीडियो मैसेज में जारी किया जा रहा है कि हम आ रहे हैं। तहरीक तालिबान के निशाने पर पाकिस्तानी संसद है, यानी कि क्या इस बार पाकिस्तान का संसद है निशाने पर? वैसे आपको बता दें, टीटीपी ने न सिर्फ पाकिस्तानी संसद बल्कि सत्ताधारी लोगों को भी चेतावनी दी थी और कहा था कि अगर आपने सेना का साथ दिया तो फिर आप भी हमारे निशाने पर हो, यानी कि उड़ोगे तुम भी। कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा निशाने पर जो बिलावल भुट्टो है वो है, वो इसलिए है क्योंकि वो हाल ही में अमेरिकी विदेश मंत्री वगैरह मिला था और विदेशी मामलों में उसके ही हस्तक्षेप माने जा रहे हैं। अब जैसे ही तालिबान की तरफ से ये धमकी दी गई है, हालांकि बिलावल भुट्टो ने ये कहा है मैं ऐसी धमकियों से नहीं डरता हूँ, मैं एक्शन लूँगा, लेकिन आपको बता दें इतिहास बड़ा ख़राब रहा है। बेनजीर भुट्टो जो बिलावल भुट्टो की माँ थी, वो भी एक आतंकवादी हमले में ही ऊपर चली गई थी। वैसे कहते हैं ना, जो बोओगे वही काटोगे, और पाकिस्तान अभी उसी दिशा में बढ़ चुका है। एकदम से अब पाकिस्तान सीरिया बनने वाला है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये समस्या सिर्फ पाकिस्तान तक रहेगी, बल्कि भारत को भी यहाँ सजग होने की ज़रूरत है। इसलिए ज़रूरत है कि कल को ये आतंकी भारत की तरफ भी आ सकते हैं। वैसे फिलहाल तो इतिहास दोहरता हुआ दिख रहा है। कभी भारत के संसद पर हमला हुआ था और अब पाकिस्तान की संसद खतरे में आ गई है, ठीक उनके ही बनाए गए राक्षसों के द्वारा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।